Hello my friends, welcome to comics my life channel. और आप पढ़ रहे थे कॉमिक्स 2000 Patrika, शानदार। तो ये इसका पार्ट थ्री है जो हम शुरू कर रहे हैं, फिनाले पार्ट है। तो आप हमारे चैनल पर फर्स्ट टाइम है तो चैनल को सब्सक्राइब करो भाई ऐसी ऑसम कॉमिक्सों के लिए। और क्या सोचते रहते हो? तो चलिए शुरू करते हैं। कॉमिक्स 2000 Patrika में आगे बढ़ते हैं और हमारी अगली कहानी शुरू होती है, काली बिल्ली। कर्नल राज प्रताप अपने मित्रों के साथ एक कोठी के लॉन में बैठे थे। अचानक वह काली बिल्ली इधर आ गई निकली। कर्नल, क्या तुमने बिल्ली पाल रखी है? नहीं, आवारा बिल्ली कभी भी कभी कभार इधर आ निकलती है, बहुत गंदी है, इस मैं भगाता हूँ इसे। नहीं मारना मत। कर्नल प्रताप बुरी तरह घबरा गए थे। अरे तुम इस तरह डर क्यों गए कर्नल? मुझे काली बिल्ली से बहुत डर लगता है। मैं तुम्हें एक घटना सुनाता हूँ, फिर तुम मेरे भय का कारण समझ जाओगे। और कर्नल ने वह खौफनाक घटना सुनानी आरंभ की। उस दिन मैं अपनी पत्नी के साथ राज राजगढ़ का प्राचीन किला देखने गया था। इतना पुराना होने पर भी किले की हालत ज़्यादा ख़राब नहीं है। हाँ, कहते हैं अंग्रेज़ों ने अपने शासन में इसकी काफ़ी मरम्मत कराई थी। तभी एक गाइड हमारे निकट आया। मुझे बाबू गाइड कहते हैं, सर आपको किले की सैर कराऊं, सिर्फ बीस रुपये फीस होगी। ठीक है भाई, दे देंगे बीस रुपये, बस हमारी पत्नी को इस किले का इतिहास समझा देना। वह सबसे पहले हमें खंदक के किनारे पर ले गया। यह खंदक देखिए साहब, किले की सुरक्षा के लिए इसमें पानी भरकर खतरनाक घड़ियाल छोड़ दिए जाते थे, लेकिन अभी तो यह सूखा है। वह बिल्ली देखो, बच्चा भी है। मैं उसे भगा देता हूँ साहब। नहीं, उसे मारना मत। हे हे, मारूंगा नहीं, सिर्फ डराऊंगा मैडम। ए नहीं, उस मूर्ख द्वारा फेंका गया पत्थर सीधा जाकर बिल्ली के बच्चे पर गिरा था। खट म्याऊं। उफ, तुमने उसके बच्चे को मार डाला, इडियट। मैंने जानकर नहीं मारा। खंदक में बिल्ली बुरी तरह रो रही थी। ऊ आऊं। बेचारी, छोड़िए मैडम, कुत्ते बिल्लियाँ तो रोज मरते ही रहते हैं। चपार चपार। तभी उस बिल्ली ने सिर उठाकर ऊपर देखा। उफ, कितनी घृणा थी उसकी आंखों में। गर्र। अचानक बिल्ली ने हवा में छलांग लाई, गुर्र धाड़। लेकिन ऊंचाई अधिक होने के कारण वह खंदक से बाहर नहीं निकल आ सकी, मगर उस ऊपर आने के लिए व्याकुल होकर उछल कूद रही थी। म्याऊं गुर्र। भगवान के लिए यहाँ से चलो, अगर वह ऊपर आ गई तो हमें नुकसान पहुँचा सकती है। गुर्र म्याऊं। आप बेकार डर रही हैं मैडम, भला एक बिल्ली हमें क्या नुकसान पहुँचा सकती है। चुप रहो तुम और आगे चलो। किले के भीतर जाने पर हम खंदक के साथ साथ चले जा रहे थे। मुझे इस बिल्ली से बहुत डर लग रहा है। तुम बेकार वहम कर रही हो डार्लिंग, अब तो वह काफ़ी पीछे छूट गई है।
कुछ ही देर बाद हम किले के फाटक पहुँच गए। Thank God, वह बिल्ली काफ़ी पीछे छूट चुकी है। कुछ ही देर बाद किले में घूमने के बाद अब मैं आपको किले के तहखाने में बना टॉर्चर चैम्बर दिखाने जा रहा हूँ। अंग्रेजों ने स्वतंत्रता सेनानियों को यातनाएं देने के लिए इस चैम्बर का इस्तेमाल किया था। तहखाने की सीढ़ियाँ उतार कर वह नीचे एक बड़े चौकोर हॉल में पहुंचे। यही है यातना घर। यह देखिए, इस पर कैदी की गर्दन रखकर उसे तलवार से काट दी जाती थी। और यह है कीलों वाली कुर्सी, इस पर कैदी को बैठने के लिए विवश किया जाता था। हे राम। फिर वह हमें एक बड़े चबूतरे के निकट होकर ले गया, जहाँ किले का एक कर्मचारी भी खड़ा था। यह क्या है? यह यातना देकर मार डालने का सबसे भयानक यंत्र है, कहकर अरे राम भरोसे, जरा साहब लोगों को दिखाओ ये कैसे काम करता है। अभी दिखाता हूँ बाबू भाई। कर्मचारी के दीवार निकट आकर चर्बी चरखी घुमानी शुरू की। चर चर चरखी घुमाने से पत्थर ऊपर उठता गया। ओहो, देखिए साहब, इस खांचे में कैदी को लिटा दिया जाता था और फिर वह ढक्कन छोड़ दिया जाता था। ओ माय गॉड, कितनी भयानक मौत होती होगी। इसमें लेटने से पहले ही कैदी की आधी जान निकल जाती होगी। हाँ हाँ, आप बहुत डरती हैं मैडम। देखिए मैं आपको भीतर लेट कर दिखाता हूँ। कुछ नहीं है, खतरनाक है, कुछ नहीं होगा मैडम। मैं दिन में कई बार ऐसा करके पर्यटकों को दिखाता हूँ। उफ, मुझे तो डर लग रहा है। वह खांचे को चित लेट गया था। हाँ हाँ, अब मैं मौत को अपने ऊपर झूलते देख रहा हूँ। तभी ई भगाओ से, अरे म्याऊं। कर्नल ने बिल्ली को भगाना चाहा, हिश हिश हिश। लेकिन बिल्ली ने भागने के स्थान पर चरखी का हैंडल घुमाने थामने वाले कर्मचारी पर छलांग ला दी। कुर्र ई। और कर्मचारी ने अपना चेहरा बचाने के लिए दोनों हाथों पर उठाया और चरखी छोड़ दिया। उफ। और अगले क्षण वह पत्थर की कांटेदार सिल अपने खांचे पर आकर गिरी और ई खचाक अपने स्थान पर फिट हो गई। हे भगवान, खट। चबूतरे में बनी नालियों से साइड से खून बहकर बाहर आ रहा था, जिसे वह काली बिल्ली विजयी मुद्रा में चाट रही थी। चपर चपर। और उस काली बिल्ली ने अपने बच्चे की मौत का बदला बाबू गाइड से ले लिया था। मेरी पत्नी वह भयानक दृश्य देखकर बेहोश हो गई। ओहो। और यह घटना सुनकर सुनाकर कर्नल राज प्रताप ने गहरी सांस ली। अब बोलो क्या कहते हो? यही कि जानवरों की भी भावनाएं होती हैं और हमें उनकी भावनाओं से छेड़छाड़ नहीं करनी चाहिए, ना ही अकारण उन्हें कष्ट पहुंचाना चाहिए। तो दोस्तों, आपने भी इस कहानी से सीख ली होगी, बेवजह कभी किसी जानवर को सताना नहीं चाहिए, नहीं तो ये आपके लिए खतरनाक हो सकता है। अगली इसमें कॉमिक्स क्या आती है, दो उस्ताद। सोहनपुर सारंग नगर की सीमा में बसा एक छोटा सा गांव था और इस बार वहाँ भीषण सूखा पड़ा था, जिसके परिणामस्वरूप फसलें नष्ट हो गई थी। भूख प्यास से व्याकुल हो उठे थे सोहनपुरवासी।
सूखे की खबर पाकर सारंग नरेश पृथ्वी सिंह ने अपने खजाने के मुँह खोल दिया। महामंत्री जी, जितने भी धन की आवश्यकता हो कोषागार से ले लिया जाए। राज्य का एक भी आदमी भूखे पेट नहीं सोना चाहिए। जो आज्ञा महाराज। लेकिन राजधानी में भेजी जाने वाली सहायता सामग्री राज्य के भ्रष्ट कर्मचारियों के हाथों में होती हुई जितनी मात्रा में सोहन नगर वासियों तक पहुँचती वह उनके लिए अपर्याप्त था। इतने से मेरे परिवार का क्या होगा? राजधानी से इतना ही आया, इसे लेकर भाग यहाँ से। उच्च अधिकारियों की बेईमानी को राजा का अन्याय समझकर सभी चुप हो जाते थे, लेकिन लाखन और शेरा नामक दो युवकों ने यह अन्याय देखा न गया और उन्होंने गाँव वालों की सहायता करने का निर्णय लिया। गाँव वालों की सहायता करने के लिए काफ़ी धन की आवश्यकता होगी और इतना धन केवल राजकोष में ही मिल सकता है। उसी रात दोनों पूरी तैयारी के साथ राजमहल पहुँचे और सैनिकों की नज़रें बचाकर छत पर जा पहुँचे। छत पर पहुंचकर उन्होंने राजकोष का कक्ष तलाश लिया और भीतर जाने की जुगत बढ़ाने लगा। इस रोशनदान का शीशा हटाकर अंदर आना होगा। कुछ ही पलों में उन्होंने रोशनदान का शीशा उतार दिया। लाखन मैं अंदर जाता हूँ, तुम चारों ओर निगाह रखना, ठीक है शेरा? रस्सी के सहारे नीचे उतारकर शेरा राजकोष में पहुँचा और वहाँ फैली स्वर्ण मुद्राएँ अपने झोले में भरनी आरंभ कर दी। कुछ ही देर बाद शेरा मुद्राओं से भरा झोला उठाकर ऊपर आ गया। ओहो, इतनी स्वर्ण मुद्राएँ, इन्हें बाद में देखना लाखन, पहले रोशनदान का शीशा पूर्ववत लगाने में मेरी मदद करो। दोनों ने मिलकर रोशनदान के शीशे पूर्ववत लगाया। चलो लाखन, अब कोई नहीं जान पाएगा फिर ये चोरी कैसे हुई। धन लेकर लाखन और शेरा अपने गाँव में पहुँचे और लोगों को बांटना शुरू किया। यह लो चाचा, अपने परिवार की भूख मिटाने का प्रबंध करो। जुग जुग जियो बेटा। गाँव वालों को खुश देखकर शेरा और लाखन भी खुश थे। अब हमें भी अपना गाँव वालों के लिए धन की आवश्यकता पड़ेगी, हम राजकोष से ले जाया करेंगे। इधर जब कोष की जाँच हुई तो सभी आश्चर्यचकित हो गए। सभी ताले पूर्ववत बंद थे, कहीं किसी सेंध का संकेत भी नहीं हुआ। फिर चोर कोष गृह में प्रविष्ट कैसे हुआ? बात राजा तक जहाँ पहुँची, कोष गृह में चोर कैसे घुसा, इसका पता तुलाराम लगा सकता है। तुलाराम अपने समय का नामी चोर था, जो महाराज पृथ्वी सिंह द्वारा अभयदान दिए जाने पर चोरी की जिंदगी छोड़कर ईमानदारी के दिन गुजार रहा था। सारी बात जानकर हैरान हो गया। महाराज, आप कोषागार में कुछ उपले सुलगाकर उसका दरवाज़ा बंद कर दीजिए और गौर से निगरानी कराइए। जिस रास्ते से धुआँ बाहर निकले, समझ लीजिए वही चोर के आने जाने का रास्ता है। तुलाराम की तरकीब का परिणाम जल्दी सामने आया। धुआँ उस रोशनदान से बाहर निकल रहा है। रोशनदान का निरीक्षण करने के बाद पता चला यही है चोर के आने जाने का रास्ता। यहाँ का शीशा बड़ी सफाई से निकालने के बाद पुनः लगाया गया है। शाबाश तुलाराम, अब यह बताओ चोर को पकड़ने के लिए क्या उपाय किया जाए? चोर ने जिस सफाई से चोरी की है उससे उसे पूर्ण विश्वास होगा कि उसका रहस्य कभी नहीं खुलने वाला। अतः उसी विश्वास के बल पर वह फिर चोरी का प्रयास करेगा। इसलिए आप ऐसा कीजिए। कहकर तुलाराम राजा को अपनी चोरी की योजना बताने लगा। उधर कुछ दिनों बाद धन समाप्त हो जाने के बाद लाखन और शेरा फिर राजकोष में चोरी करने आ पहुंचे और एक बार फिर उन दोनों ने चतुराई से रोशनदान का शीशा बाहर निकाला और शेरा रस्सी की मदद से नीचे आने लगा। लेकिन इस बार जैसे ही शेरा रस्सी छोड़कर नीचे कूदा, छपाक, ओह धोखा!
शेरा के कुछ समझने से पूर्व ही कढ़ाई में भरा चिपचिपा पदार्थ उसके शरीर पर बुरी तरह चिपक गया था। उफ, जितना मैं इससे छूटने का प्रयास करता हूँ, उतना ही यह पदार्थ मुझसे चिपकता जाता है। अब मैं बंदी होने से नहीं बच सकता। यह सोचकर शेरा चीख उठा, लाखन, मैं यहाँ फंस गया हूँ, तुम भाग जाओ। नहीं मित्र, मैं तुझे छोड़कर नहीं जाऊँगा। मित्र, जिद मत करो मित्र, पहले आते होंगे, तुम यहाँ से भाग जाओ। स्थिति की गंभीरता को समझते हुए लाखन ने फ़ौरन अपने थैले से कुछ निकाला और नीचे उछाल दिया। शेरा, मैं एक दवा फेंक रहा हूँ, इसे तुरंत खा लेना। इसके प्रभाव से तुम दो दिन तक मुर्दों की तरह निर्जीव पड़े रहोगे। तब तक मैं तुम्हें छुड़ाने का कोई ना कोई उपाय कर लूँगा। तत्पश्चात ला, लाखन वहाँ से भाग खड़ा हुआ। अगले दिन जब महाराज पृथ्वी सिंह कोषागार में पहुँचे तो कढ़ाई में फंसा शेरा का देखकर बातें खिल उठी। वह तुलाराम की योजना कामयाब रही और अपने अपने और अपने साथियों के बारे में बताएगा। लेकिन शेरा के पास पहुंचकर महाराज पृथ्वी सिंह हैरान न गए। ओहो, यह तो मर गया। पृथ्वी सिंह ने तुरंत कलाराम को बुलाया, तुलाराम को बुलाया और पूरी बात जानकर तुलाराम बोला, महाराज, लगता है राजकोष में चोरी करने वाले चोरों की संख्या दो है। इसका दूसरा साथी काफ़ी चतुर जान पड़ता है, जो इसे जहर देखकर स्वयं भाग गया, लेकिन देर सवेर वह जानने ज़रूर आएगा कि उसका साथी ज़िंदा है या मर गया। इसलिए आप उस चोर की तलाश, लाश को चौराहे पर रखवा कर उस पर कड़ा पहरा बिठवा दें। मुझे विश्वास है इसका दूसरा साथी शीघ्र ही आपकी गिरफ्त में होगा। तुलाराम के सुझाव के अनुसार महाराज पृथ्वी सिंह ने उसी दिन शेरा की तलाश लाश चौराहे पर रखवा कर उसके इर्द गिर्द कड़ा पहरा लगवा दिया। सिपाहियों को शेरा की निगरानी करते देख लाखन पृथ्वी सिंह की सारी योजना समझ गया। शेरा के सहारे महाराज मुझे पकड़ना चाहते हैं, लेकिन ऐसा कभी नहीं होगा। उसी रात लाखन एक साधु का वेश धरकर चौराहे पहुँचा। अलख निरंजन, बच्चा यहाँ क्या कर रहे हो? तुम्हें तो राजमहल के पहरे पर होना चाहिए। यहाँ पर भी पहरे पर ही है महाराज, यहाँ पर लाश के पहरे पर। लाश का पहरा यह तो बहुत कठिन कार्य है बच्चा, लाश तो कभी भी भाग सकती है। क्यों मूर्ख बना रहे हो महाराज, लाश वाला कभी भागती है? क्यों नहीं बच्चा, क्या लाश भूत बनकर नहीं बन भाग सकती? भूत भूत सब बकवास होती है महाराज, हमने तो कभी भी किसी भूत को नहीं देखा। नहीं बच्चा, भूत प्रेत सचमुच में होते हैं। तुम्हें विश्वास ना हो तो हम तुम्हें यह लाश जीवित करके दिखा सकते हैं। साधु की बात सुनकर सैनिक हैरान हो गया, क्या ऐसा संभव है? क्यों नहीं बच्चा, हम साधु महात्माओं के लिए कुछ संभव नहीं है। ठहरो, हम तुम्हें अभी अपना चमत्कार दिखाते हैं। इतना कहकर साधु बना लाखन लाश के पास पहुँचा और अपने थैले में कोई वस्तु निकालकर उसे सुंघाई और अगले ही पल लाश एक झटके से उठ खड़ी हुई। भूत, भागो भूत! इसी पल साधु के होठों से सीटी गूंजी, वी। लाश को डरते देख सैनिक डर के मारे इधर उधर भागने लगे, जिसके जवाब में तुरंत ही एक घोड़ा न जाने कहाँ से निकला और उसके पास आ पहुँचा। और हदबद खड़े सिपाही जब कुछ समझ पाते, लाखन और शेरा उछल कर घोड़े पर सवार होकर, यह जा और वह जा, ये दाढ़ी मूछें रख लो, तुम्हारे काम आएँगी।
महाराज पृथ्वी सिंह इस घटना की खबर पाकर हैरान हो गए। इतने चालाक और बुद्धिमान चोर हमने आज तक नहीं देखे। ऐसे बुद्धिमान लोगों को तो हमारी गुप्तचर सेना में होना चाहिए था। अगले दिन महाराज पृथ्वी सिंह की ओर से पूरे राज्य में घोषणा हुई, राजमहल में चोरी करने वाले दोनों चोर जहाँ कहीं भी हो राजमहल पहुँचे, महाराज उनसे मिलना चाहते हैं। महाराज पृथ्वी सिंह की घोषणा सुनकर लाखन और शेरा दरबार में उपस्थित हुए। प्रणाम महाराज। लाखन और शेरा ने जब चोर बनने का कारण बताया तो राजा हैरान हो गया। उफ, ये कैसे हो सकता है? हमारी तरफ से तो सोहनपुर भरपूर सहायता पहुंची है। हम स्वयं इस मामले की जांच पड़ताल करेंगे। जांच पड़ताल करने पर सभी भ्रष्ट अधिकारियों और कर्मचारियों की कलई खुल गई। सेनापति जी, ले जाइए इन दुष्टों को कारागार में डाल दीजिए। फिर महाराज पृथ्वी सिंह लाखन और शेरा की ओर पलटे। तुम जैसे निष्ठावान और मानवता के रक्षकों को हम मानव कल्याण मंत्री नियुक्त करते हैं। धन्यवाद महाराज। लाखन और शेरा को मंत्री बनाने के साथ साथ राजा को तुलाराम राजा ने तुलाराम को भी अपना मुख्य सलाहकार बना लिया था। समाप्त। अगली आती है कॉमिक्स जासूस बनिए कातिल कौन। कहानी को ध्यान से सुनिएगा क्योंकि आपने बताना है आखिर इसमें कातिल कौन है। शहर के सबसे बड़े उद्योगपति सेठ राजेश्वर चौधरी उस रात दस बजे फैक्ट्री में घर जाने के लिए निकल रहे थे। सलाम साहब। गाड़ी ड्राइव करते हुए चौधरी का दिमाग तीव्र गति से दौड़ रहा था। फैक्ट्री के हिसाब से लाखों का हेर फेर है, मुझे अजय से बात करनी होगी, सारे अकाउंट उसी के हाथ में होते हैं। अचानक ओह, लगता है बेचारे को टक्कर मार गया, देखता हूँ। चर्र चर्र। लेकिन जैसी राजेश्वर चौधरी कार के उतर पहुंचा, ईया ओहो। अगली पल चौधरी अपने कंधे पे कुछ आग सी उतरती महसूस हुई। आई ठाक। मरने के लिए तैयार हो जा चौधरी। आहा। इसी पल तीव्र झटके के साथ एक अन्य कार वहां कर रुकी। घर घर ओहो। कार से चौधरी का छोटा भाई अजय चौधरी बाहर निकला। भैया। अजय को निकट पहुंचता देख उस हमलावर ने भरपूर वार किया। ठक उफ। अजय चोट को सहन न कर पाया, जवान में जवाब में लात चलाई। धाड़ उफ। फिर उसने हमलावर को संभालने का मौका नहीं दिया था। कमीने, तेरे मेरे भाई पर हाथ उठाता है। धाड़ ठक। हमलावर जब सामने अब एक ही रास्ता बचा था, भाग गया साला। भैया कौन था वह? मैं नहीं जानता, लेकिन वह मुझे जान से मार डालना चाहता था। कोठी बुलवाकर अजय ने डॉक्टर और पुलिस को बुलवा लिया। शुक्र है कंधे की हड्डी टूटने से बच गई। इसी पल बेडरूम में उसका तीसरा भाई विजय चौधरी प्रविष्ट हुआ, जो हर समय शराब के नशे में धुत रहता था। भैया क्या हुआ आपको? भैया पर कातिलाना हमला हुआ है विजय। हमला? ओए मैं हमलावर को गोली मार दूंगा। विजय तुम बहुत नशे में हो, अपने कमरे में जाकर आराम करो। Okay brother, your order is order. और वह लड़खड़ाता हुआ बाहर चला गया। गधा अपनी बोतल यहीं छोड़ गया। उसका बस चले तो घर के हर कोने में शराब की बोतलें सजा दे, पता नहीं क्यों पीता है इतनी। विजय के जाने के बाद इंस्पेक्टर साहब ने अपनी पूछताछ प्रारंभ की। चौधरी साहब, आपकी किसी से दुश्मनी तो नहीं है? बिल्कुल नहीं। तो फिर आप घर कातिलाना हमला किसने कराया? यही मालूम करने के लिए तो आपको बुलाया इंस्पेक्टर। अपराधी को ढूंढना आपका काम है। आपका मूड काफ़ी उखड़ा सा लग रहा है मिस्टर अजय। बुरा ना मानिए इंस्पेक्टर अजय, मेरी वजह से ये परेशान है। अगर आज वह समय पर ना आता शायद हत्यारा मुझे मार ही डालता।
बाय द वे, आप अचानक कैसे पहुँच गए थे वहाँ मिस्टर अजय? अचानक नहीं पहुँचा था, दरअसल मैं भैया के फैक्ट्री से निकलने के पाँच मिनट बाद ही घर के लिए चल दिया था। आई सी। चौधरी साहब, अजय और विजय आपके सौतेले भाई हैं ना, दुनिया की नज़र में हैं, लेकिन हम तीनों में सगे से अधिक प्रेम है। क्या मैं मिस्टर विजय से मिल सकता हूँ? वो श्योर, आइए मेरे साथ। इंस्पेक्टर सावंत अजय के साथ विजय के कमरे में गया। अरे इंस्पेक्टर साहब आप? यस मिस्टर विजय, आपसे दो बातें करनी है। अजी दो बात क्या, चार बातें कर लीजिए, दो घूंट आप भी लगा लीजिए। नो थैंक्स, मुझे सिर्फ यह बता दीजिए कि आप किसी ऐसे आदमी को जानते हैं जो आपके बड़े भाई का दुश्मन हो। क्या बात करते हैं आप, भैया जैसे नेक दिल आदमी का दुश्मन कौन होगा? अरे हमारा भाई तो सबके लिए देवता समान है। ठीक है, अब मुझे आज्ञा दीजिए, चलता हूँ। अजय और विजय दोनों ही उस पोर्चे तक छोड़ने के लिए गए थे। मैं घटनास्थल का निरीक्षण करने जा रहा हूँ, कल आप लोगों से फिर मिलूंगा। Okay inspector. आए वैन गमलों में शराब की फसल उगती है क्या? हाँ हाँ, ऐसी बात नहीं है इंस्पेक्टर, दरअसल विजय के घर के हर कोने में अपनी बोतल छुपा के रखता है, बस जिस जगह भी तलब लगी वहीं से बोतल निकाल ली। अजय की बात पर ठहाका लगाते हुए इंस्पेक्टर साहब ने जीप आगे बढ़ी। हाँ हाँ, आपके भाई काफ़ी विचित्र आदमी है मिस्टर अजय। थाने की ओर जाते हुए इंस्पेक्टर सावंत का मस्तिष्क तीव्र गति से कार्य कर रहा था। चौधरी साहब की मौत से यदि किसी को फ़ायदा हो सकता है तो वह अजय और विजय। मुझे इन दोनों की बारीकी से दोनों को बारीकी से चेक करना होगा। अगले दिन इंस्पेक्टर सावंत दोपहर तक अजय और विजय के बारे में छानबीन करने लगा। अकाउंट डिपार्टमेंट, चौधरी इंडस्ट्री। अपनी इन्वेस्टिगेशन चौंकाने वाला नतीजा सामने आया। चौधरी इंडस्ट्री के खातों में पचास लाख की गड़बड़ है, जिसमें इन्हीं दोनों का हाथ है। मुझे फ़ौरन चौधरी साहब से मिलना होगा। उधर राजेश्वर चौधरी के पास उसी अज्ञात हमलावर का फ़ोन आया। राजेश्वर चौधरी हियर. तुम अपनी मौत से बात कर रहे हो चौधरी। आज शाम चार बजे मैं तुम्हारी हत्या करने वाला हूँ। दुनिया की कोई ताकत तुम्हें नहीं बचा सकती सकेगी। चौधरी ने घबराकर दोनों भाइयों को बुलाया। भैया, यह आपका कौन दुश्मन पैदा हो गया? मैं पुलिस को फ़ोन करता हूँ। सूचना पाकर इंस्पेक्टर सावंत पुलिस के दल के साथ पहुँचे। घबराने की कोई बात नहीं है, हमारे रहते इस घर के चौधरी साहब को कोई छू भी नहीं सकता। इस लेकिन हमें डर लग रहा है इंस्पेक्टर। अजय की बात सुनकर इंस्पेक्टर सावंत के अधरों पर जहरीली मुस्कान खुल गई। कत्ल करने से पहले कातिल को डर लगता ही है मिस्टर अजय, लेकिन वह मेरा वादा रहा कि मैं तुम्हारे घिनौने इरादों में कामयाब नहीं होने दूंगा। लेकिन अप्रत्यक्ष रूप से अपने मन भावों को छुपाता बोला, हिम्मत से काम लीजिए, हम सब मिलकर चौधरी साहब की निगरानी करेंगे। हमें भैया के कमरे को सील कर देना चाहिए। गुड आइडिया, चौधरी साहब कमरे में रहेंगे और हम सब बाहर पहरा देंगे, लेकिन पहले मैं इस कमरे की तलाशी लेकर देखना चाहूँगा।
कि कहीं कोई ऐसी जगह तो नहीं है जहाँ कातिल भीतर घुस सके। इंस्पेक्टर सावन ने पुलिस के दल के साथ मिलकर पूरे कमरे को खंगाल डाला। कमरे की एक एक इंच जगह का निरीक्षण किया। मुझे बहुत सावधानी से तलाश करनी होगी। मेरी एक भी गलती चौधरी साहब की मौत का कारण होगी। पूरी तरह संतुष्ट होने के बाद उसने सबको अंदर बुलाया। ऑल राइट, यह कमरा पूरी तरह सुरक्षित है। ना यहाँ कोई हथियार है, ना यहाँ कोई गुप्त रास्ता। हमें चौधरी साहब को अकेला यहाँ छोड़ सकते हैं। हम भैया को अकेले नहीं छोड़ेंगे इंस्पेक्टर, मैं भी इनके साथ रहूँगा। अजय ठीक कह रहा है, यह मेरे साथ रहेगा तो मेरी हिम्मत बनी रहेगी। ऑल राइट मिस्टर अजय, आप कमरे में रुक सकते हैं, लेकिन पहले आपको अपनी तलाशी देनी होगी। बुरा ना मानिए, यह मेरी ड्यूटी है। मैं समझ रहा हूँ इंस्पेक्टर, आप शौक से मेरी तलाशी ले लीजिए। इंस्पेक्टर सावंत ने बड़ी तला बारीकी से अजय की तलाशी ली, लेकिन कुछ बरामद नहीं कर सका। यदि अजय कत्ल करना चाहता है तो उसके पास हथियार अवश्य होना चाहिए, लेकिन उसके पास तो पेंसिल छीनने वाला चाकू भी नहीं है। इसी पल कक्ष में विजय ने प्रवेश किया। मैं भी अपने भैया के साथ रहूँगा। मैं तुम्हारे पास बैठूंगा भैया, मेरे रहते तुम्हें कोई छू नहीं सकता। नहीं मिस्टर विजय, आप यहाँ नहीं रुक सकते, आप मेरे साथ आइए, मेरे साथ जाओ विजय, अजय है ना मेरे पास। ठीक है भैया, आप दरवाज़ा बंद कर लीजिए मिस्टर अजय, हम लोग बाहर जा रहे हैं। Okay inspector. कमरा बंद होने के बाद इंस्पेक्टर सावंत ने बाहर से खिड़की और दरवाज़ों के सामने सिपाहियों को खड़ा कर दिया। चार बजने में अभी पंद्रह मिनट शेष हैं, तो आइए हम सामने लॉन में चलकर बैठते हैं। इंस्पेक्टर सावंत विजय के साथ लॉन में बैठ गया और यहाँ से वह चौधरी के कमरे के दरवाजे भी देख सकता था। अब देखते हैं कातिल अपनी धमकी कैसे पूरा करता है। मैं नर्वस हो रहा हूँ इंस्पेक्टर, मुझे शराब चाहिए। आप भी कमाल की चीज़ हैं मिस्टर विजय, कहाँ कहाँ अपनी शराब की बोतलें छुपा रखी हैं। समय तीव्र गति से फंसकर पंख लगाए उड़ा चला रहा था। अजय अंदर है लेकिन निहत्था है और विजय यहाँ मेरे सामने बैठा है। अब राजेश्वर साहब को कोई कुछ नहीं हो सकता। लेकिन इंस्पेक्टर सावंत की सोचों पर उस समय पानी फिर गया जब ठीक चार बजे चौधरी कमरे से दो धमाके सुनाई दिए। धाएं धाएं, ओह गड़प, यह कैसी आवाज़ है? घबराहट में विजय के हाथ से बोतल छूट गई। सभी कमरे में दरवाजे एकत्र हुए। दरवाज़ा खोलो मिस्टर अजय। अजय भैया। अजय ने दरवाज़ा खोला। गजब हो गया इंस्पेक्टर। ओहो। विजय ने दौड़कर चौधरी की लाश से लिपट गया। भैया क्या हो गया तुम्हें? बू भैया मर गए विजय, किसी ने उन्हें शूट कर दिया। इंस्पेक्टर सावंत का मस्तिष्क लट्टू की तरह घूम रहा था। कैसे हुआ ये? तुम तो कमरे में थे अजय, कातिल किधर से आया? तुमने कुछ देखा किया क्यों नहीं? मेरे सामने कुछ नहीं हुआ इंस्पेक्टर, भैया बहुत घबराए हुए थे, उन पर बेहोशी छाने लगी। मैं घबराकर बाथरूम में पानी लेने गया ताकि उनके चेहरे पर छींटे मार सकूं। अभी मैं बाथरूम में ही था कि तभी मैंने दो बम धमाकों की आवाज़ सुनी। घबराकर मैं बाहर की ओर भागा, लेकिन फिसल कर बाथरूम में ही गिर गया था। तभी बाहर से आप लोगों ने शोर मचाया। मैं उठकर बाहर आया तो भैया की लाश देखी। फिर मैंने दरवाज़ा खोल दिया। मेरे भैया मर गए इंस्पेक्टर, कातिल ने अपनी धमकी पूरी कर दी। बूहू। इंस्पेक्टर तुरंत ही एक्शन में आ गया। कमरे की तलाशी लो, जरूर यहाँ कोई गुप्त रास्ता है जिससे कातिल भीतर आया। एक एक इंच का निरीक्षण करो। इधर विजय का विलाप जारी था। निकट रखी शराब की बोतल उठाकर वह अपना सिर फोड़ रहा था। भैया मैं अभी मर जाऊंगा, सिर फोड़ डालूंगा अपना, धैर्य रखिए मिस्टर विजय।
विजय नशे की हालत में काफ़ी धुत था, उसकी हालत काफ़ी ख़राब थी। राम सिंह, तुम साहब को कमरे तक छोड़ कर आओ। जी साहब। सिपाही विजय को सहारा लेकर कमरे में बाहर ले आया। भैया, मेरे भैया, बू। उधर कमरे की पूरी तलाशी लेने के बाद भी सिपाही को कोई गुप्त रास्ता नहीं तलाश सके। झुंझलाकर इंस्पेक्टर सावन ने अजय को दोबारा तलाशी ली, फिर निराशा से हिलाते हुए बोले, यहाँ कोई गुप्त रास्ता नहीं है, कमरे से कोई पिस्तौल भी नहीं मिली, बाहर सभी जगह पहरा था, फिर कातिल भीतर कैसे आया? और यदि कत्ल अजय ने किया तो उसके बाद पिस्तौल कहाँ से आई? फिर गायब कैसे हो गई? हमारे सामने इस कमरे में ना कोई आया ना कोई बाहर गया, फिर ये कैसे हो गया? दोस्तों, यह है जासूस बनिए प्रतियोगिता की पहली कड़ी। आपने सभी में इनाम जीत सकते हैं। विजेता बनने के लिए आपको इंस्पेक्टर सावन के उपरोक्त सवालों के जवाब देने हैं। कोशिश कीजिए, बताइए चौधरी का कत्ल कैसे हुआ, उसका कातिल कौन है? आपके जवान पंद्रह जवाब हमें पंद्रह जून उन्नीस सौ पचानवे तक पेज नंबर तिरसठ पर दिए गए जासूस बनी प्रतियोगिता नंबर वन के प्रवेश कूपन के साथ अवश्य प्राप्त हो जाने चाहिए। बिना कूपन में देर से प्राप्त होने वाली प्रविष्टियों में प्रतियोगिता में शामिल नहीं की जाएंगी। प्रवेश कूपन के साथ प्राप्त होने वाली सभी जवाब प्रविष्टियों में ड्रॉ द्वारा बीस विजेता चुने जाएंगे और प्रत्येक विजेता को दो सौ पचास का नकद इनाम जाएगा। इनाम अगस्त उन्नीस सौ पचानवे में भेज दिए जाएंगे। प्रतियोगिता का हल व विजेताओं के नाम अंक नंबर चार प्रकाशित किए जाएंगे। प्रतियोगिता परिणाम किसी का पाठक का ऐतराज या दावा भी नहीं होगा। इस संबंध में आह्वान निम्न पते भेजें। जासूस बनिए प्रतियोगिता number one free lucky draw puzzle two thousand प्रतियोगिता number two free lucky draw प्रथम पुरस्कार एक हज़ार एक पाँच हज़ार नकदी इनाम, तीन हज़ार नगद, दो हज़ार नगद और चतुर्थ पुरस्कार तीन सौ रुपये नगद, पंद्रह हज़ार के नकदी इनाम। Comics two thousand free lucky draw. एक झलक आगामी अंक में। दोस्तों, ये अंक तो ख़त्म हो गया कॉमिक्स टू थाउजेंड का। आपको ये अंक पत्रिका कैसी लगी हमें बताइएगा। मैं तो पूरे अपने बचपन में पहुंच गया इस पत्रिका को पढ़ के। तो आपको अगर ये कॉमिक्स कैसी लगी हमें ज़रूर बताइएगा। हमारा चैनल फर्स्ट टाइम है, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। चलिए इसकी आगामी प्रतियोगी आगामी जो आ रही है कॉमिक्स टू थाउजेंड की, उसमें क्या क्या है आपको देखने को मिलेगा। बाउल का पुजारी सौ साल पूर्व किए उसके अपराध, उसे भारत में मिस्र में खींच लाए। क्या था उसका अपराध, कौन था वह? पढ़े पुनर्जन्म पर आधारित यह रोमांचक कथा। जंगल से निकलकर मुम्मू, सुम्मू और टुम्मू शहर पहुंच गए हैं। उन्हें चिंता है अपने दोस्त डाकू अड़ंगी मार को पुलिस से छुड़ाने की, जो इधर जंगल में परेशान हैं उनके माता पिता। आगे क्या होगा पढ़े मुम्मू और छिपकली सिंह। कैंप चौदह, पाकिस्तान सैनिक सेना का सैनिक बंदी शिविर, जहां से भागना नामुमकिन था, लेकिन स्क्वाड्रन लीडर अजीत सिंह को हर हाल में वहां से भागना था, अपनी जान बचाने के लिए नहीं, अपने साथी पायलट करतार सिंह की मौत का बदला लेने के लिए।
टक्कर सन 2046 में रोबो मानवों के अत्याचार के खिलाफ सिर उठाया चार मानवों ने। अब समय है टक्कर का, टकराव का, युद्ध का, बदला। खुल जा सिम सिम, कातिल जिसने कत्ल करके स्वयं को मौत के मुंह में धकेल दिया, क्योंकि जिस कमरे में उसने कत्ल किया था उसका दरवाजा केवल मकतूल खोल सकता था। आखिर ऐसी क्या विशेषता थी उस कमरे में, जानने के लिए पढ़ें खुल जा सिम सिम। जासूस बनी प्रतियोगिता। उस विशाल खंडर में कहीं दफन था एक विशाल खजाना, जिसका राज एक अजीबोगरीब पहेली चांदनी रात में सूरज चमके चारों ओर अंधेरा हो में छिपा था। क्या इंस्पेक्टर सावन पहेली को हल कर पाया? पढ़िए सूरज की खोज। साथ ही फ्री लकी ड्रॉ व अन्य प्रतियोगिताओं में पच्चीस हजार के आकर्षक इनाम। तो दोस्तों देखते रहिए कॉमिक्स माई लाइफ चैनल, ऐसी ऑसम कॉमिक्स में मिलेंगे कॉमिक्स 2000 के अगले अगली कॉमिक्स में भी।